Hello friends, this is Varsha, welcome back to Varsha's Academy. आप सभी को पता है कि सी टेट का जो एग्ज़ाम है वो सात जुलाई को होने वाला है। तो टोटल आपके पास अभी तीन मंथ हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा टाइम है, ठीक है। इसको आप अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए जिससे आपका जो सी टेट का एग्ज़ाम है वो एक बार में ही क्लियर हो जाए। ओके, तो इसका जो सबसे ज़्यादा मेजर पार्ट होता है एस एस टी, जिसको समझ में नहीं आता है कि कहाँ से कवर किया जाए, और NCERT उसका बेस है, NCERT ही है जिससे क्वेश्चंस सी टेट में बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चैप्टर वाइज आपको कराया जाएगा। सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ तीनों ही क्लासेस की जो NCERT की समरी है उसको कवर किया जाएगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ पर बताए जाएंगे उनके, ठीक है, जिससे आप पूरी NCERT ना पढ़ के सिर्फ वही वही मेन मेन पॉइंट पढ़ लें। ओके, तो यहाँ पर आप लोग पेन और पेंसिल कॉपी अपना लेकर बैठिए, जो भी लाइन वगैरह आपको बताई जाए उसको नोट ज़रूर कर लीजिएगा। और बाद में जब ये सारी क्लासेस हो जाएंगी, हम कोशिश करेंगे टू मंथ में ही आपकी सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की NCERT कवर कर ली जाए। उसके बाद आपको इसके जो समरी क्लासेस हैं, जो शॉर्ट नोट्स हैं, वो प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, जिससे आपको वन मंथ में रिवीजन करने के में आसानी होगी। ओके, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा जिन्होंने भी फॉर्म फिल किया है। ओके, तो पहला चैप्टर यहाँ पर है प्रारंभिक कथन, क्या, कब, कहाँ और कैसे। देखिए, बेस बनाने के लिए आपको सिक्स्थ क्लास की NCERT पहले पढ़नी होगी। सिक्स्थ के बाद हम सेवन्थ पर जाएंगे, सेवन्थ के बाद हम एट्थ पर जाएंगे, क्योंकि सेवन्थ और एट्थ में कुछ ऐसे चैप्टर होंगे जिनका बेस सिक्स्थ होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं कर सकते हैं कि हम एट्थ वाली पहले पढ़ लें, तो हम सिक्स्थ का फर्स्ट चैप्टर यहाँ लेकर आए हैं। तो यहाँ पर रशीदा की एक स्टोरी बताई गई है कि जब हम किसी पुरानी चीज़ों को पढ़ते हैं, समझते हैं, ठीक है, तो कहाँ से पढ़ते हैं? रेडियो से पढ़ते हैं, टेलीविज़न से, अखबार से पढ़ते हैं, कुछ पुस्तिकाएँ होती हैं, हिस्ट्री होती है हमारी, उनसे पढ़ते हैं, तब हम जानते हैं कि जो पुराने समय में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो कोई चीज़ है क्या, कब, कैसे, कहाँ हुई है, वो चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। ओके, इसी तरह जब हम अपने अतीत के बारे में जानते हैं, जानना चाहते हैं, तो कैसे सोचते हैं, समझते हैं कि भाई कि पहले क्या होता था, आखेटक होते थे। आखेटक मतलब जो शिकार करते हैं, पशुपालक, कृषक, शासक, इन सभी को देखकर उनके जीवन के बारे में आ, बारे में पता करके, जानकारियाँ हासिल करके हम ये समझते हैं कि लोग पहले किस तरह हुआ करते थे, ठीक है, कैसे घर बनाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, ठीक है। लेकिन ये वहाँ पर नहीं पता किया जा सकता है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि हम वहाँ जो पुरानी चीज़ें हैं, जो अतीत के बारे में हैं, उनको कैसे नहीं जान सकते। तो हम कैसे नहीं जान सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे, कौन से गीत गाते थे। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ऐतिहासिक नहीं होती हैं। अब कृषक हैं, शासक हैं, व्यापारी हैं, पुरोहित हैं, ये खुदाई में कुछ चीज़ें इस तरह की निकल आती हैं जिनसे हम जो अतीत है उसके बारे में जान सकते हैं। लेकिन खेल है, गीत हैं, कहानियाँ हैं, ये नहीं पता किया जा सकता, ठीक है।
अब ये आगे देखिए क्या लिखा है कि लोग कहाँ रहते थे। तो लोग पहले कहाँ रहते थे? नर्मदा, नर्मदा नदी, ठीक है। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे, ठीक है। तो ये वाली लाइन याद रखिए, इसको नोट कर लीजिए कि कई लाख वर्ष पहले लोग किस नदी के तट पर रहते थे, तो उसका आंसर क्या होगा? नर्मदा नदी, ठीक है। तो ये आया हुआ क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। और ये लोग कैसे होते थे? तो कुशल संग्राहक होते थे, ठीक है। अपने भोजन के लिए वे जड़ों, फलों, जंगल के अन्य उत्पादों का कहीं से संग्रह किया करते थे। वे जानवरों का आखेट भी करते थे, ठीक है। तो ये आपका जो नहीं ऐसे होता था, चार लाइनें लिख कर आ जाती हैं ऑप्शन में, तो उसमें इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि जो नर्मदा नदी के तट पर लोग रहते थे वो अपने भोजन का निर्माण, उत्पाद वो कहाँ से करते थे, कैसे करते थे, क्या वो लोग जानवरों का आखेट भी करते थे यानी शिकार भी करते थे। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। तो ये वाला जो पॉइंट है इसको अच्छे से याद रखिएगा। दोबारा एक बार याद करिए कि कई लाख वर्ष पहले लोग किस नदी के तट पर रहते थे, तो नर्मदा नदी, ठीक है। इसी तरह यहाँ देखते हैं, लिखा है कि उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरधर पहाड़ियों का पता लगाओ। पता लगाओ मतलब ये मानचित्र यहाँ पर देखिए दिया गया है, तो इसमें आपको पता लगाना है। यहाँ पर ये मानचित्र को भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, लेकिन ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि सुलेमान और किरधर जो पहाड़ियाँ हैं वो कहाँ हैं, तो ये भारत के उत्तर पश्चिम में है, ठीक है। तो ये लाइन याद रखिएगा। इस क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ लगभग 8000 वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया था, ठीक है। तो क्वेश्चन ऐसे बनकर आया है कि गेहूं और जौ जैसी जो फसलें हैं वो कहाँ पाई गई हैं, तो आपको याद रहना चाहिए कि सुलेमान और किरधर की पहाड़ियों पर, जो कि उत्तर पश्चिम में है, ठीक है। गेहूं जो कहाँ पाया गया? सुलेमान और किरधर की पहाड़ियों में, जो कि कहाँ है? उत्तर पश्चिम में है, ओके। उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग गांव में रहते थे। कहाँ रहते थे भाई? उस समय शहर तो था नहीं, औद्योगिक औद्योगिकीकरण नहीं था, ठीक है, गांव ही रहते थे मोस्टली। वहाँ के लोग क्या करते थे? खेती करते थे। खेती करने के बाद उनको पशुपालन भी आया, पशुपालन भी करने लगे, ठीक है। अब उत्तर पश्चिम में यहाँ पर सुलेमान और किरधर की पहाड़ियाँ हो गई। उसी तरह उत्तर पूर्व में गारो और मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों पहाड़ियाँ होती हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि गारो पहाड़ियाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो आपको पता होना चाहिए कहाँ है, उत्तर पूर्व में है, और विंध्य पहाड़ियाँ मध्य भारत में है, ठीक है। विंध्य पहाड़ियाँ ही जो हैं भारत को दो टुकड़ों में विभाजित करती हैं, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर कुछ ऐसे क्षेत्र हैं, विंध्य पहाड़ियों में ही सबसे पहले चावल उपजाया गया। वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे, विंध्य में नहीं थे, याद रखिएगा। विंध्य के कहाँ थे? विंध्य के उत्तर में स्थित थे, ठीक है। चावल कहाँ उपजाया गया? विंध्य के उत्तर में। और जो गेहूं और जौ है वो कहाँ पर उपजाया गया? सुलेमान और किरधर पहाड़ियों में, उत्तर पश्चिम में। तो ये दो पॉइंट इस पैराग्राफ से बनते हैं, ये दोनों ही पॉइंट आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पर देखिए नदियाँ हैं, इनको हम अच्छे से समझ लेते हैं।
देखिए यहाँ से ये सिंधु नदी आई है, ठीक है। सिंधु नदी कहाँ से आती है? नेपाल से आती है, जिनमें ये पांच नदियाँ जो हैं, ये देखिए जो सिंधु नदी है ये कहाँ से आई है? चीन से आई है, ठीक है। कहाँ से आई है? चीन से आई है। उसमें यहाँ पर ये पांच नदियाँ मिलती हैं सिंधु नदी में, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज और ब्यास, ठीक है। ये देखिए ये पांच नदियाँ यहाँ पर दी गई हैं। सिंधु नदी में कौन कौन सी नदियाँ मिलती हैं? झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ब्यास, ये पांच नदियाँ सिंधु नदी में मिलती हैं। जो कि ब्यास नदी जो है वो यहीं पर विलुप्त हो जाती है भारत में ही, और बाकी जो नदियाँ हैं ये पंचनद बनकर आपके सिंधु नदी में मिलकर पंजाब तक जाती हैं और सिंधु नदी अरब सागर में अपना जो जल है वो गिराती है, ठीक है। तो ये चीज़ आप पता चल गया, ठीक है। सुलेमान और किरधर पहाड़ियाँ देख लीजिए कहाँ पर हैं, ओके। अब विंध्य पर्वत की विंध्य पहाड़ियों की बात करते हैं तो देखिए ये हमारा उत्तर भारत हो गया, ये हमारा दक्षिण भारत हो गया। विंध्य पहाड़ियाँ ये यहाँ पर आई हैं, ये भारत को दो हिस्सों में डिवाइड करती हैं, ये बिल्कुल मध्य में है, ठीक है। तभी यहाँ पर मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों को कहा जाता है। एंड अब हम बात करते हैं नर्मदा नदी, तो देखिए ये नर्मदा नदी है, ये आपकी यहाँ पर जो सत सतपुड़ा पहाड़ियाँ होती हैं उनके उत्तर में बहती है। नर्मदा नदी कहाँ बहती है? देखिए ये तो आप लोगों ने पढ़ा ही है कि जो लोग हैं पहले कई वर्षों पहले नर्मदा नदी के तट पर रहते थे, लेकिन क्वेश्चन ये बहुत बनता है कि सतपुड़ा नदी जो पर्वत है उसके किस आ, किस तरफ नर्मदा नदी है, तो ये कहाँ है? उत्तर में है, ओके। और ये भी क्वेश्चन बनता है कि जो ताप्ती नदी है, जो ताप्ती नदी है ये सतपुड़ा पर्वत के कौन से तरफ है, तो ये दक्षिण में है, ओके। नर्मदा नदी और ताप्ती नदी ये दो नदियां ऐसी हैं जो अरब सागर में अपना जल गिराती हैं, ठीक है। और ये पूरब से पश्चिम की ओर बह रही हैं, ठीक है। कहाँ से बह रही हैं? नर्मदा और ताप्ती ये दोनों ही पूरब से पश्चिम की ओर बहती हैं। इन दोनों ही पॉइंट को नोट कर लीजिएगा, ओके। और सारी नदियां आप देख रहे हैं वो कहाँ बह रही हैं? देखिए यमुना नदी, गंगा नदी ये भी बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा रही हैं, ठीक है। महानदी भी, गोदावरी भी, कृष्णा भी, तुंगभद्रा भी, पेन्नार नदी, ये सारी नदियां जो हैं ये बंगाल की खाड़ी में अपना जो जल है वो गिराती हैं, ओके। और यहाँ पर हिमनद बना, वो जो है क्या कहते हैं उसको, डेल्टा बनाती हैं, ओके। तो इतना आप समझ गए होंगे। गारो पहाड़ियों की बात की गई थी तो गारो पहाड़ियाँ आपके उत्तर पूर्व में हैं, मेघालय में, ठीक है। तो इतना ये जो आपको मानचित्र है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। कावेरी नदी भी देख लीजिए, तो कावेरी नदी भी देखिए बंगाल की खाड़ी में ही अपना जल प्रवाहित कर रही है। तुंगभद्रा नदी है, कृष्णा नदी की सहायक नदी है। जो नदियाँ यहाँ पर एक दूसरे एक नदी से जुड़ रही है वो सहायक नदी कहलाती है, ओके। ये अंडमान निकोबार हो गया और ये लक्षद्वीप हो गया।
ओके, तो ये पूरा आप मैप अच्छे से समझ गए होंगे। जब आपको ये पीडीएफ दिया जाए तो उसमें आप एक बार मैप को ज़रूर पढ़ लीजिए और जो जो पॉइंट आपको बताए गए हैं कि नर्मदा नदी सतपुड़ा पर्वत के किस छोर पर है, किस ओर है, ताप्ती नदी किस ओर है, ठीक है, ये कहाँ पर अपना जल गिराते हैं, अरब सागर में गिराते हैं, ठीक है, तो ये पूरा आप अच्छे से देख लीजिएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं कि मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। तो हमने बता दिया है कि सिंधु नदी जो है उसकी कितनी सहायक नदियां हैं, तो सिंधु नदी की पांच सहायक नदियां हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है, सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं, किन्हें कहते हैं, जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं, ठीक है। लगभग सैंतालीस सौ पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। देखिए लोग पहले कहाँ रहते थे, पानी एक महत्वपूर्ण समस्या रही है हमेशा, ठीक है। इंसान को जीने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होता है, पानी होता है। तो उन्होंने अपना जो गांव है, जब वो एक जगह रुकने रुकने के लिए, स्थापित होने के लिए तैयार हुए, तो उन्होंने सबसे अच्छी जगह नदियों को चुना, ठीक है, क्योंकि उसके पास ही उनको जानवर भी मिल जाते थे, उसके पास उनको कृषि के लिए भूमि भी एकत्रित इकट्ठी मिल जाती थी और वहाँ पर वो अच्छे से अपना जीवन यापन कर सकते थे, ठीक है। इनकी सहायक नदियों के किनारे और समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ, ठीक है। गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन, ठीक है, ये एक लाइन याद रखिए, गंगा की सहायक नदी कौन सी है, सोन नदी है, ठीक है। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध, वर्तमान बिहार के नाम से जाना जाता है। तो ये पॉइंट याद रखने वाला है कि गंगा नदी के आसपास का जो प्राचीन क्षेत्र है उसको क्या कहा जाता था, तो उसको मगध कहा जाता था, जो कि अब कहाँ है, बिहार, जिसको बिहार के नाम से अब जानते हैं, ठीक है। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे, उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई, ओके। तो मेन पॉइंट यहाँ पर दो ही हैं। सबसे पहले तो ये सन थोड़ा याद रखिएगा कि सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व जो है वो नदियों के किनारे लोग बसना शुरू हो गए थे। और सबसे पहले कहाँ है, सिंधु, और सिंधु की सहायक नदियों के बारे में जो आपको बताई गई थी, झेलम, चिनाब, रावी और व्यास, ओके। और गंगा की सहायक नदी कौन सी है, सोन नदी है। और जो इसके आसपास के क्षेत्र प्राचीन काल में मगध कहा जाता था, जो कि वर्तमान में बिहार के नाम से जाना जाता है। तो ये दो पॉइंट यहाँ पर याद रखने वाले हैं। इसको भी देख लीजिए कि दक्षिण एशिया आधुनिक भारत, पाकिस्तान, बंगाल, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और अफगानिस्तान, ईरान, चीन, म्यांमार आदि ही पड़ोसी देशों को दर्शाता है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इस तरह से आ जाता है कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं वो कौन-कौन से हैं, या फिर आपको पांच या चार ऑप्शन दे देंगे कि कौन सा एक देश नहीं है, ठीक है। दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, लेकिन विशालता तथा बाकी एशिया में समुद्रों, पहाड़ियों तथा पर्वतों के बटे होने के कारण इसे प्रायः उपमहाद्वीप कहा जाता था। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ये जो पड़ोसी देश हैं वो आपको पता होनी चाहिए कि भारत के कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं, ओके।
नेक्स्ट देखते हैं कि लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की है। सभी जानते हैं पर्वत, पहाड़ी, रेगिस्तान, नदी, समुद्र के कारण यात्रा हमेशा कैसी रही है, जोखिम भरी रही है। ठीक है, तो लोग क्या करते थे, मोस्टली काफिलों में और जहाज़ों में अपनी मूल्यवान वस्तुओं को लेकर ही एक दूसरे स्थान पर जाते थे, क्योंकि कोई साधन नहीं था, पैदल ही यात्रा करते थे या कभी-कभी जानवरों पर यात्रा करते थे। ठीक है, तो बीच में कुछ खाने के लिए नहीं मिला या मिला तो वो अपना जो सामान है वो अच्छे से साथ रहते रखते थे। ओके, आज लोग यात्रा क्यों करते हैं ये बताइए। एक बार फिर से आप जो मानचित्र है उसको देख लीजिएगा कि पहाड़ी, पर्वत, समुद्र उस इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा कि जो पर्वत हैं वो निर्माण करते हैं कि प्राकृतिक सीमा मतलब वहाँ पर ये जो प्रकृति द्वारा सीमाएं बनाई गई हैं। ठीक है, पहाड़ियाँ हैं, पर्वत हैं, ये क्या है, मनुष्य नहीं बनाता है। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। आप भी जानते होंगे कि हिमालय है जो कितना विशाल है, उसको पार करना कितना ही मुश्किल है। ठीक है, जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके, गहरे समुद्रों को पार कर सके, जैसे कि वास्को डी गामा। ठीक है, उन्होंने इतना बड़ा समुद्र से भारत की यात्रा की। उपमहाद्वीप के बाहर बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए। ठीक है, जो अंग्रेज थे वो भी तो ऐसे ही आए थे महासागर के द्वारा। इस आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने, यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे हैं। ठीक है, तो इतना आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं देश के नाम। अपने देश के लिए प्रायः हम इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि इंडिया शब्द किससे निकला है, इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता था। क्या कहा जाता था? सिंधु। ठीक है, लेकिन जो ईरान और यूनान से लोग आए उन्होंने सिंधु को हिंदू कर दिया, जिससे वो हिंदू, ठीक है, और हिंदी ये तरह के लोग बन गए। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ, यहाँ पर आप अपना एटलस रखिएगा और देख लीजिएगा, थोड़ा आइडिया होना चाहिए मैप का। ओके, उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिदोस तथा इंदोस, इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। ठीक है, तो आप समझ गए किन्होंने कहा है, ईरानियों और यूनानियों ने। किन्होंने कहा है? ईरानियों और यूनानियों ने। और ये कहाँ से आए हैं? ये आए हैं पूर्व उत्तर पश्चिम से। ठीक है, तो ये दो पॉइंट यहाँ पर जो आपने ब्रैकेट बनाया है कि इंडिया को इंडस कहते हैं, पूर्व उत्तर पश्चिम से ईरानी और यूनानी लोग आए हैं जिन्होंने सिंधु को हिंदोस और इंदौस कहा और वहाँ के रहने वाले लोगों को वह जो भूमि प्रदेश है उसको इंडिया कहने लगे। ठीक है, भारत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक लगभग, ये सन याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये याद रखिएगा कि कृति ऋग्वेद में भी मिलता है। ओके, कि इसका जो उल्लेख है उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों को भारत भारत के नाम से यूज़ करते थे, प्रयोग किया जाता था। और इसका जो आरंभिक उल्लेख है वो कहाँ मिलता था? ऋग्वेद में मिलता था, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अतीत के बारे में कैसे जानेंगे। पांडुलिपि क्या होती है ये देख लीजिए कि ये पांडुलिपि लगभग एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी, तो इसको अभी हम देखेंगे। अतीत की जानकारी हमें जिस तरह कुछ खोजबीन से पता चलती है कि कोई खुदाई में कोई पात्र निकल आया, कुछ जौ निकल आए, गेहूं निकल आए, तो पता चल जाता है कि कहाँ पर किस समय उन चीज़ों को उपजाया गया था, उगाया गया था। इसी तरह कुछ जो पांडुलिपियाँ होती हैं, कुछ लिखित साक्ष्य होते हैं, उनके माध्यम से भी हमें अतीत के बारे में जानकारी मिलती है। ओके, अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला जो लैटिन शब्द है उसको मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है। पांडुलिपि को कहते हैं ना मनु, मनु द्वारा लिखी गई, ठीक है। मेनू जिसका अर्थ है हाथ से निकला, मतलब हाथों द्वारा लिखी गई। ओके, ये पांडुलिपियों प्रायः ताड़पत्रों हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती है। तो ये जो लाइन अभी की है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पांडुलिपि जो होती है उसको कहाँ लिखा गया है? ताड़पत्र और हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर, क्योंकि पहले भाई कागज़ तो चलता नहीं था ना, तो पेड़ पत्तों से ही कागज़ बनता है, तो उनका भी अपना एक तरीका था कि किस तरह उसको बनाकर उस पर लिखा जा सके। ओके, देख लीजिए, इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़ों ने खा लिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो पुरानी चीज़ें हैं उनका संरक्षण होना बहुत ज़रूरी है। ओके, ये पांडुलिपियाँ मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं व व्यवहार, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएँ तथा नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए हैं, जबकि अन्य प्राकृत और तमिल में हैं। तो मेन लैंग्वेज आपकी संस्कृत हो गई, ठीक है, और प्राकृत और तमिल ये पुरानी भाषाएं होंगी। प्राकृतिक भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। ओके, हम अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। ऐसे लेख पत्थर तथा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्तीर्ण किए गए मिलते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे अभिलेख क्या होते हैं, पत्थरों पर लिख दिए जाते हैं। आप कहीं घूमने जाते हैं, जैसे ताजमहल गए या अदर कहीं भी गए, तो वहाँ पर पत्थरों पर लिखी हुई जो लिखाई होती है वो कई सालों तक चलती रहती है। ओके, कभी-कभी शासक और अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें तथा उनका पालन कर सकें। जैसे अशोक ने अपने शिलालेख लिखाए हैं, गुहा लेख लिखाए हैं, ठीक है। तो जब भी आप उनको देखते हैं तो वो क्या होता है कि अच्छे से आप उनको, जो लोग होते हैं, प्रजा होती है, वो अच्छे से पढ़ सके और उन्होंने अपने जीवन में क्या-क्या उपलब्धियां की हैं वो भी वो उसमें लिखवाते थे। ओके, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसको पत्थर पर लिखा हुआ है। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख जिनमें मिलते हैं, राजा रानी सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों का विवरण, यही हमने अभी बताया था कि उन्होंने क्या-क्या काम किए हैं, क्या कितनी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, किससे लड़ाइयाँ लड़ी हैं, वो सब वो उन पत्थरों पर, उन अभिलेखों पर, शिलालेखों पर लिखवा देते थे। ओके, अब देखिए, इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएं अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाले व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाते हैं, ठीक है। याद रखिएगा कि जो पुरानी वस्तुएं हैं उनका जो अध्ययन करने वाले लोग हैं उनको पुरातत्वविद कहते थे। पुरातत्वविद क्या होते हैं? जो पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों और मूर्तियों का अध्ययन करते हैं, उनके बारे में पता लगाते हैं, ओके। ये देख लीजिए, बर्तन निकल आते हैं खुदाई में, कुछ इस तरह की मूर्तियाँ निकल आती हैं, सिक्के निकल आते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी जो हैं हमारे अतीत के बारे में हमको बताती हैं, ठीक है। औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों तथा सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन और खुदाई भी कौन करता है? पुरातत्वविद ही करते हैं, ठीक है। कुछ वस्तुएं पत्थर, पक्की मिट्टी, कुछ धातु की बनी होती हैं। अब यहाँ देखिए, ये मिट्टी का बना हुआ दिख रहा है, ठीक है, ये पत्थर के बने हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक पुराना चांदी का सिक्का, तो ये पुराना चांदी का सिक्का है, ठीक है, ये जो बना हुआ है। पुरातत्वविद जानवर, चिड़ियों तथा मछलियों की हड्डियाँ ढूंढते हैं। इससे उन्हें ये जानने में मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे, ठीक है। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले रूप में बचे रहते हैं, ठीक है। तो इनसे भी जो जले रूप में बचे होते हैं उनसे भी पुरातत्वविद ये ज्ञात कर सकते हैं, ये अध्ययन करके पता कर सकते हैं कि कितने हज़ार साल पुराना है, ओके। पांडुलिपियाँ, अभिलेखों और पुरातत्व में ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं, ठीक है। क्या यूज़ करते हैं? स्रोत, क्योंकि भाई वो इतिहास को जानने का स्रोत ही तो है। अतीत में लोग क्या काम करते थे उसको जानने का स्रोत ही है, है ना। इतिहासकार उन्हें कहते हैं कि अतीत का अध्ययन करते हैं, इतिहासकार उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं, ठीक है। स्रोत से प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत की का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तभी तो आपको पता चलता है कि अशोक कैसे थे, चंद्रगुप्त कैसे थे, ठीक है। इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो सभी स्रोतों का प्रयोग कर सुराग के रूप में एक अतीत को जानने का प्रयास करते हैं। अतीत एक या अनेक, तो इतना आपने जैसे जाना है, समझा है, वो आपको समझ में आ रहा होगा। क्लास कैसी लग रही है, इसमें क्या चीज़ सही कर सकते हैं, क्या चीज़ आपको ऐड करनी है, वो भी आप अपने कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया जाता है, तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है। ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया कि अलग-अलग समूह के लोगों के लिए अतीत के अलग-अलग मायने थे, ठीक है। उदाहरण के लिए पशुपालकों अथवा कृषकों का जीवन राजाओं और रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत भिन्न था।
हम आज भी देखते हैं कि उस समय भी देश के अलग अलग हिस्सों में लोग अलग अलग व्यवहारों और रीति रिवाजों का पालन करते थे। उदाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप में अधिकांश लोग अपना भोजन मछलियाँ पकड़कर शिकार करके फल फूल संग्रहण प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर करते हैं। ठीक है, मतलब आज भी अंडमान निकोबार में लोग भोजन के लिए कहाँ पर किस पर आश्रित हैं, मछलियों पर आश्रित हैं, और वहीं आप शहरों में देखते हैं तो वो खाद्य आपूर्ति के लिए भोजन पर और अन्य व्यक्तियों पर आधारित हैं। ठीक है, इस तरह अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है कि उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे कि उन्होंने कहाँ पर कितनी विजय प्राप्त की, कितनी ज़मीन उन्होंने अपने कब्जे में की है। इसी कारण हम उन शासकों तथा उनके द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं। आपको पता होगा कि अशोक ने कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, किससे लड़ाइयाँ लड़ी हैं, ठीक है, अकबर ने किससे लड़ाइयाँ लड़ी हैं। जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक और पशुपालक जैसे आम आदमी प्रायः अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। वो ये नहीं रखते थे कि हाँ भाई हमने कौन सी महासागर में जाकर कितनी मछलियाँ पकड़ी, और ना ही ये रखने के योग्य भी है। ओके, पुरातत्व की सहायता से हमें उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालांकि अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। ठीक है, आम जनता क्या होती है कि भाई उन्होंने अपना घर बनाया, कुछ चीज़ें बनाई, कुछ जो चीज़ें हैं उनको छुपा कर रखा, जब खुदाई होती है तो वो मिल जाती है, तब हमें आम जनता के बारे में पता चलता है। राजा रानियाँ क्या होती हैं, वो अपने अभिलेखों को लिखवा देती थीं, जिससे हमें उनके बारे में जानने में आसानी होती है। ओके, यहाँ देखिए तिथियों का मतलब, अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो तुम शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष जैसे 2000 या इसी तरह का कोई और वर्ष बताओगे। ओके, वर्ष की इस गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको नोट करिएगा कि जो वर्ष की गणना है ये ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य है कि ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष के बाद से है। ईसा मसीह के जन्म से पूर्व सभी तिथियां ईसा पूर्व, आपने देखा होगा ना, ये लिखा होता ना ई पूर्व, यानी कि ईसा पूर्व, ईसा जी के जन्म, ईसा मसीह के जन्म से पहले, पूर्व, ठीक है, पहले के रूप में जानी जाती है। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हैं, वर्तमान में पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। तो ये चीज़ याद रखिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इस तरह से आया हुआ है कि ईसाई धर्म के ईसा मसीह के जन्म से पूर्व की तिथियों को ईसा पूर्व लिखते थे और बाद में आप नॉर्मल जो ईयर है 2000 वर्ष, 2024 वर्ष वो लिखने लगे। ओके, इतिहास तथा तिथियाँ, तो अंग्रेजी में बी सी, हिंदी में ई, ठीक है, बिफोर क्राइस्ट यानी कि ईसा पूर्व, ईसा जो है वो उनके ईसा मसीह के जन्म से पहले का तात्पर्य बिफोर क्राइस्ट है। तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि अंग्रेजी में बीसी का अर्थ क्या है, तो आपको पता होना चाहिए बिफोर क्राइस्ट, इंपॉर्टेंट लाइन है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले एडी हिंदी में ई लिखा पाते हो, ये एनो डोमिनी है, ये फुल फॉर्म के रूप में आपसे पूछा जा सकता है। ओके, एडी का मतलब क्या होता है? एनो डोमिनी होता है। बीसी का मतलब क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट होता है। नामक दो लैटिन शब्दों से बना है। और ये कौन से शब्द हैं? एडी लैटिन शब्द है। इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से है। एडी का मतलब जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था। ओके, कभी-कभी एडी की जगह सीई और बीसी की जगह बीसीई का प्रयोग होता है। यहाँ पर सीई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा और बीसीई का मतलब बिफोर कॉमन एरा। ये जितने भी फुल फॉर्म आपको यहाँ बता रहे हैं ये आप नोट करते जाइएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया है। भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कौन-कौन सी आपको फुल फॉर्म बताई है, दोबारा से एक बार देख लीजिए। एक तो बीसी बताइए, इसका मतलब है बिफोर क्राइस्ट। एडी बताइए, इसका मतलब है एनोडोमिनी। ओके, सीई का मतलब है कॉमन एरा और बीसीई का मतलब है बिफोर कॉमन एरा। ओके, तो ये कौन से शब्द हैं? एडी कौन सा शब्द है? ये लैटिन वर्ड है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। कभी-कभी अंग्रेजी में बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है। अब बीपी का मतलब क्या है? बिफोर प्रेजेंट, ठीक है, वर्तमान से पहले। तो ये सारी चीज़ें आपने नोट कर ली होंगी, अगर नहीं नोट की हैं तो आपको पीडीएफ देंगे, तब आप नोट कर लीजिएगा। And the most important thing, आपको पता है जब हमने सीटेट दिया था, ठीक है, तो ये वाली जो मैचिंग है एज it is ऐसे उठकर आई थी, बिल्कुल यहाँ पर ही नर्मदा नदी, यहाँ पर ही मगध, यहाँ गारो पहाड़ियाँ, पूरी जो इसकी एक्सरसाइजेज हैं, ये मत सोचिएगा अरे ये तो क्लास सिक्स की एक्सरसाइज है, इसको हम क्या करेंगे, या फिर हम कर ही लेंगे तो इसको छोड़ दें। ये जो एक्सरसाइजेज हैं इनको आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है, ठीक है, इनको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ये आपको सारी एक्सरसाइज पता होनी चाहिए, सारी एक्सरसाइज। ये अब ये मैचिंग है ना, अब देखिए नर्मदा घाटी क्या है, मगध क्या है, पहला बड़ा राज्य हो गया। गारो पहाड़ियाँ कहाँ हैं, यहाँ पे आरंभिक कृषि की गई। सिंधु एवं इनकी जो सहायक नदियाँ हैं ये किस कब हुई थी, तो यहाँ पर आपके लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर बसाए गए थे। ठीक है, नर्मदा नर्मदा घाटी क्या है, प्रथम नगर हो गया, यहाँ पर प्रथम नगर बनाए गए थे। ठीक है, तो इस तरह के ये वाली मैचिंग है, आपको अच्छे से आनी चाहिए। ठीक है, हम ये अलग से बाद में करा देंगे। एंड यहाँ पर आपका जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। आपको ये क्लास कैसी लगी उसका जो फीडबैक है वो ज़रूर दीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करिएगा। इस तरह आपके पर डे चैप्टर और क्लासेस कराई जाएंगे, जिससे आपके जो चैप्टर्स हैं वो जल्द से जल्द कवर किए जाएं और आपको साथ में जो इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है वो भी बाद में करा दी जाएगी। Okay, thank you so much for watching.